ये क्वेश्चन आपको एकदम समझ में नहीं आएगा, लेकिन जब मैं इसका डायग्राम बनाऊंगा ना, आपको थोड़ा सा बताऊंगा तो आप एकदम इसका जवाब दे दोगे। ये क्वेश्चन आपके स्टैंडर्ड का नहीं है, ये थोड़ा सा हाई स्टैंडर्ड का, ट्वेल्थ के बच्चों के लिए ये क्वेश्चन बनाया जाता। देखो आपके पास एक सोलेनॉइड है, ये मैंने सोलेनॉइड बना दी, ठीक है भाई। अब देखिएगा ये सोलेनॉइड है, क्वेश्चन ये है कि सोलेनॉइड के अंदर क्या हो रहा है। अब मैं आपको बताता हूँ, सोलेनॉइड के अंदर जो magnetic field लाइंस होती हैं वो कुछ अंदर लगभग स्ट्रेट लाइन ही होती हैं। मैंने तो बना दिया लेकिन एक्चुअल व्यू कुछ और होता। अगर आपने सोलेनॉइड का फॉर्मूला पढ़ रखा हो कि सेंटर पर magnetic field कितना होता है, उसको आप कहते हो B is equal to mu naught N I. लेकिन अगर मैं पूछूंगा एंड पॉइंट पर magnetic field कितना होता है, तो आप कहोगे B is equal to mu naught N I by two, मतलब आधा। तो एंड पॉइंट पर आधा होता है, एक्सिस पर कितना होता है म्यू नॉट एन आई। तो इसका मतलब magnetic field आधे का मतलब यह है कि magnetic field लाइंस कम है। तो ध्यान देना, magnetic field लाइंस अंदर अंदर सोलेनॉइड के अंदर सबसे ज़्यादा होती हैं, और जैसे जैसे ये एंड की तरफ को जाती है तो magnetic field लाइंस घट जाती हैं, क्योंकि इनके बीच का सेपरेशन बढ़ना शुरू हो जाता है, गैप आना शुरू हो जाता है सबसे ज़्यादा, और नियर बाई ये मिलेंगी आपको सेंटर पर। तो हमसे कह रहा था magnetic field inside a long straight solenoid carrying a current, वो क्या होगी, जीरो होगी? नहीं, जीरो तो नहीं होगी, डिक्रीज होती हैं as we move towards end. अगर हम एंड की तरफ को जाते हैं तो ये घटती चली जाती हैं, तो बात बिल्कुल सही है। तो इस हिसाब से option B is the correct. भाई मैं आपको इस व्यू में समझा रहा हूँ भाई, ये क्वालिटी एजुकेशन है, छोड़ो कोचिंगों को, लग जाओ मेरे साथ।